आज मैं आप लोगों को कुछ पढ़ाने नहीं आया हूँ, बल्कि आप लोगों से एक संवाद स्थापित करना चाहता हूँ। हालाँकि यह कोई लाइव क्लास नहीं है, क्योंकि अभी लाइव स्ट्रीमिंग के लायक मेरे पास सेटअप नहीं है और अभी कुछ तकनीकी समस्याएँ हैं मेरे पास। भविष्य में मैं प्रयास करूँगा। लगभग एक वर्ष हो चुके हैं मुझे आप लोगों के साथ और बहुत सारे छात्र मेरे चैनल से लाभान्वित भी हुए हैं और उनकी प्रतिक्रियाएँ भी मुझे निरंतर मिलती रही हैं कि डूज एंड डोंट्स, कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और बहुत सारे छात्र मेरे चैनल के मतलब हर वीडियो के नीचे अपनी प्रतिक्रिया देते हैं कि उनको क्या अच्छा लगा, क्या कमी रह गई। तो निश्चित रूप से आप लोगों की प्रतिक्रियाओं का हार्दिक स्वागत है। एक छोटा सा परिवार है हमारा यूट्यूब का और जो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। तो मेरे ऊपर विश्वास व्यक्त करने के लिए सबसे पहले मैं आप सबको धन्यवाद देता हूँ। और ऐसी बहुत सारी प्रतिक्रियाएँ मेरे पास आई, क्योंकि आपने शुरुआत में देखा कि मेरे जो लेक्चर्स होते थे वो बहुत ही लंबे लेक्चर्स होते थे। सवा घंटा तक का मेरा लेक्चर था। तो छात्रों की ओर से मैंने पूछा कि क्या आप लोग मेरे लेक्चर से संतुष्ट हैं, तो उनकी प्रतिक्रियाएं आई कि सर जो कॉलेजेस वगैरह में जो पीरियड्स होते हैं वो 30 से 40 मिनट्स के होते हैं, 40 मिनट्स मैक्सिमम। तो उनका सुझाव था कि मेरे लेक्चर छोटे रहे उतना अच्छा है, तो मैंने प्रयास किया, फिर उसको छोटा कर दिया। तो मेरा मुख्य उद्देश्य यह है कि जो कंटेंट मैं यहाँ पर अपलोड करता हूँ उससे आप पूरी तरह से लाभान्वित हो, पूरी अवधारणा आपके मन में स्पष्ट हो जाए और साथ ही परीक्षा में उत्तर लिखने के लिए मैं आपको पीडीएफ नोट्स भी उपलब्ध कराता हूँ, जो कि बहुत ही सारगर्भित होते हैं और स्तरीय पुस्तकों से बनाए जाते हैं। तो मेरे सभी लेक्चर्स में आपको नीचे पीडीएफ मिल जाएंगे, जो छात्रों के द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है उसको। तो आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात पर मैं आपसे चर्चा करना चाह रहा हूँ। एक छात्र की प्रतिक्रिया आई है कि सर जब आप समझाते रहते हैं वो अच्छा लगता है, लेकिन जब आप पढ़ना चालू करते हैं अपना मतलब पावर पॉइंट को, तो जो समझने का तारतम्य भंग हो जाता है। तो बिल्कुल मैं भी इस बात से सहमत हूँ कि जैसे मुझे भी कोई पढ़ा रहा है और पढ़ाते पढ़ाते अचानक पढ़ना चालू कर दे पावर पॉइंट से, फिर उसको एक्सप्लेन करना चालू कर दे, तो तारतम्य निश्चित रूप से भंग होता है। तो मैं आप लोगों से यह प्रतिक्रिया जानना चाहता हूं कि आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है। अब जैसे कि मैं स्लाइड तो मुझे देखना ही पड़ेगा, बहुत सारी बातें याद नहीं रहती, छूट जाती हैं, और केवल जैसे मैं अभी आपको लेक्चर दे रहा हूँ ऐसी लेक्चर दे के चले जाऊँगा तो उतना फ्रूटफुल, उतना लाभदायक आप लोगों के लिए नहीं रहेगा। और अगर आप स्लाइड से देखते हैं तो मैं आपको बाद में पीडीएफ भी उपलब्ध करा दूंगा। तो आगे से क्या मैं इस पैटर्न को फॉलो करूं कि मेरा स्लाइड जो पावर पॉइंट है यहाँ पर दिखता रहे आपको और मैं सिर्फ उसको एक्सप्लेन करूं। और यदि मेरी निजी राय भी आप बोलेंगे तो मैं सिर्फ एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, क्योंकि बाद में तो मैं आपको जो मेरा पावर पॉइंट है उसका पीडीएफ तो उपलब्ध करा ही देता हूँ। तो यदि आप लोगों के पास वक्त है, जो छात्र इस लेक्चर को देखेंगे, इस वीडियो को देखेंगे, तो उनसे मेरा अनुरोध है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर बताएं कि क्या मैं सिर्फ एक्सप्लेन करूं अपने स्लाइड्स को और उसको पढ़ूं नहीं word to word. Word to word पढ़ने से निश्चित रूप से तारतम्य भंग होता है, आपको भी बुरा लगता है कि मैं पहले समझा रहा हूँ पढ़ के, ऐसे मैं ओरल लेक्चर भी बहुत सारे टॉपिक्स पर दे सकता हूँ जो, लेकिन उससे कुछ फ़ायदा होगा नहीं, क्योंकि फिर नोट्स आपके पास रहेगा नहीं, मैं खाली लेक्चर देकर चले जाऊँ। तो निश्चित रूप से आप सब लोगों की अलग अलग प्रतिक्रियाएँ होंगी, लेकिन मेजॉरिटी क्या चाहती है, अधिक से अधिक छात्र क्या चाहते हैं, हमको उन सब का ध्यान रखना है। लेकिन उस छात्र का जो प्रपोजल था, जो प्रस्ताव था, बिल्कुल सही है। पहले भी आप लोगों ने मुझे बहुत सही प्रतिक्रियाएँ दी कि मेरे लेक्चर्स बहुत लंबे हो जा रहे थे, सवा घंटा डेढ़ घंटे तक के लेक्चर, और उतने उतना पेशेंस नहीं रहता कि लोग निरंतर देखते रहें। खासकर जो एजुकेशनल चैनल्स होते हैं, कोई बहुत इंटरेस्टिंग उसमें नहीं होते हैं। आप परीक्षा के दृष्टिकोण से देखते हैं, आपका मुख्य उद्देश्य होता है किसी भी अवधारणा को समझना, कम समय में, अच्छे शब्दों में, सरल शब्दों में आपको समझना और उसको परीक्षा में लिख कर आना। तो मेरे नोट्स आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया, इसको, इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और बहुत सारे छात्रों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। खैर वो आपकी इच्छा है, आप सब्सक्राइब करते हैं कि नहीं करते हैं, लेकिन मेरा यह प्रयास जारी रहेगा। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपसे मेरा विनम्र अनुरोध है, यदि आपके पास वक्त है तो एक दो मिनट जरूर मेरे लिए निकालें और यह जरूर मुझे बताएँ कि क्या मैं खाली एक्सप्लेन करूँ अपने स्लाइड्स को, मतलब मैं वर्ड टू वर्ड अपने पावर पॉइंट को नहीं पढ़ूँगा और मैं सिर्फ उसको एक्सप्लेन करता करते जाऊंगा मेरे स्लाइड्स को, जो भी पावर पॉइंट के स्लाइड्स हैं, और अंत में मैं आपको उस लेक्चर का पीडीएफ उपलब्ध करा दूंगा। इससे दो फायदा होगा, एक तो आप सरल शब्दों में जटिल अवधारणाओं को आप समझ पाएंगे, जैसे कि मैं सरल शब्दों में आपको समझाता हूँ, वर्ड मीनिंग भी आपको दे देता हूँ पावर पॉइंट में, तो बहुत ही सरल शब्दों में समझ पाएंगे। और दूस, दूसरा फायदा आपको यह है कि मैं आपको पीडीएफ दे देता हूँ, तो बाद में आप उसको प्रिंट आउट ले सकते हैं और उसको अध्ययन कर सकते हैं। और इसके बावजूद भी यदि आपके मन में कुछ सुझाव यदि होंगे, यदि मुझे कुछ सुझाव देना चाहते होंगे तो निश्चित रूप से दे सकते हैं, क्योंकि मैं पब्लिक डोमेन में हूँ, यूट्यूब पर आपको पढ़ा रहा हूँ, और ऐसा नहीं कि मैं परफेक्ट हूँ, एक से बढ़कर एक विद्वान टीचर यहाँ पर है और मेरे से बेहतर पढ़ाने वाले हैं यहाँ पर, निसंदेह बहुत ही विद्वान लोग हैं इस क्षेत्र में, तो मुझ में भी बहुत सारी कमियां होंगी, तो आप निसंदेह आप लिख सकते हैं। लेकिन आप लोगों से मेरा बहुत ही आत्मीय संबंध है, जो गुरु और शिष्य को और शिक्षक और छात्र का होता है। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप लोग अधिक से अधिक इस बात पर अपनी प्रतिक्रियाएं देंगे कि मैं अपने पावर पॉइंट को सिर्फ एक्सप्लेन करूंगा, बाद में आपको पीडीएफ नोट्स उपलब्ध करा दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मेरे बहुत सारे लेक्चर्स आते रहेंगे और आप मेरे चैनल में जितने भी वीडियो मैंने अपलोड किए हुए हैं वो आप लोगों के अनुरोध पर, आप लोगों की आवश्यकताओं के आधार पर मैंने उसको अपलोड किया है। मतलब उसमें मेरी कोई निजी रुचि और अभिरुचि नहीं है। मैं चाहता हूं कि जिन लेक्चर्स की आपको आवश्यकता है, अधिक से अधिक छात्रों को मैं लाभान्वित करने का प्रयास करता हूं। यह मेरा प्रयास निरंतर जारी रहेगा। यूजीसी नेट, जेआरएफ और यूपीएससी के भी बहुत सारे डिमांड्स हैं, तो मेरे अलग अलग टॉपिक्स पर इनसे रिलेटेड लेक्चर्स भी आते रहेंगे। कॉलेजेस के एग्जाम चल रहे हैं, बहुत सारे विश्वविद्यालय, के छात्र मेरे से जुड़े हुए हैं तो उनकी अपेक्षाओं पर भी खरा उतरने का मैं प्रयास करूँगा। तो जितना अधिक से अधिक हो सकता है मैं आप लोगों का, आप लोगों के साथ जुड़ने का प्रयास करूँगा, अधिक से अधिक लेक्चर्स अपलोड करने का प्रयास करूँगा। नहीं, मेरी आपसे गुजारिश सिर्फ़ इतनी है कि प्रतिक्रियाएँ ज़रूर दें देखने के बाद। अच्छा लगे तो भी, कुछ कमी रह गई तो भी, कुछ बुरा लगा तो भी। तो मुझे पता चलेगा कि आपका जब फीडबैक मिलेगा तो मुझे पता चलेगा कि वास्तव में मैं सही आप लोगों तक पहुँच पा रहा हूँ कि नहीं। क्योंकि जो कम्युनिकेशन होता है, जो संप्रेषण होता है, संप्रेषण का मुख्य उद्देश्य यही होता है कि मैं आप लोगों को कोई बातें बता रहा हूँ, आप लोगों तक उसी रूप में पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही। क्योंकि एक सार्थक संप्रेषण उसे ही कहा जाता है कि जो संप्रेषित करने वाले व्यक्ति ने जिस बात को संप्रेषित किया है, कम्युनिकेट किया है, वह श्रोताओं तक, दर्शकों तक, छात्रों तक उसी रूप में पहुँच पा रहा है कि नहीं। तो यह अभी तो फ़िलहाल एक तरफा संवाद है, बाद में हम जब कभी लाइव क्लास करेंगे तो दोनों तरफ़ से संवाद होगा। तो यह मैं सिर्फ़ आपसे रूबरू होने के लिए यहाँ पर आया था और मेरे चैनल के बहुत सारे छात्र बहुत ही प्रतिभाशाली छात्र हैं आप लोग, आप लोगों का भविष्य बहुत उज्जवल है। और यदि आप हिंदी साहित्य या हिंदी विषय को लेकर आप अपना कोई करियर बनाना चाहते हैं आगे, तो मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि मैं बहुत सारे इंटरेस्टिंग लेक्चर्स लेकर आऊँगा। बहुत सारे छात्र यूजीसी यूजीसी नेट और जेआरएफ के ऊपर मेरे से लेक्चर चाहते हैं, तो बहुत सारे मैंने यहाँ पर प्लेलिस्ट में आप जाकर देखिए, बहुत सारे लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं। और हिंदी के क्षेत्र में करियर के क्या अवसर हैं, वह मेरा पहला वीडियो था जो मैंने 12 अप्रैल 2022 को अपलोड किया था, उसको भी बहुत सारे छात्रों ने पसंद किया। वह मेरा पहला वीडियो था, 12 अप्रैल 2022 को मेरा पहला लेक्चर था वह, कि हिंदी के क्षेत्र में रोजगार और करियर के अवसर, तो उसको भी आप जाकर जरूर देखें। मैं जानता हूं कि आप हिंदी साहित्य के छात्र हैं, तो एक गुरु शिष्य परंपरा हमारे में हिंदी में एक रहती है और उसका आप बहुत ही विनम्रतापूर्वक उसका पालन भी करते हैं। और हिंदी में रोजगार के बहुत सारे अवसर हैं। संघ लोक सेवा के में की परीक्षा का में आप हिंदी साहित्य ले सकते हैं, स्टेट के जो एग्जाम्स होते हैं पीएससी में वहाँ भी ऑप्शंस ले सकते हैं, मतलब बहुत सारे अवसर हैं, तो उसको आप जाकर जरूर देखें। इसके बावजूद भी यदि आपके मन में और भी कोई बात है जो आप मुझे कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, तो आप सबका हार्दिक स्वागत है। और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। अपनी प्रतिक्रियाओं से मुझे अवश्य अवगत कराएं। धन्यवाद।